नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। हमारे देश में Election का माहौल शुरू हो चुका है और इस Election के माहौल में आप सभी जानना चाहते हैं कि इस बार के इलेक्शंस कैसे होते हुए नजर आएंगे, किस पार्टी का पलड़ा भारी रहेगा, कौन सी पार्टी कमजोर महसूस करेगी और साथ ही साथ इलेक्शंस के रिजल्ट्स क्या आते हुए नजर आएंगे। सारी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को देने की कोशिश करूंगा। ग्रहों और नक्षत्रों की चाल के हिसाब से किसका फायदा किसका नुकसान, कौन कितने पानी में और कौन कितना पानी के बाहर, सारी सारी जानकारी आपको according to the VedicAstrology में देने की कोशिश करूंगा। एक चीज बहुत ज्यादा क्लियर शब्दों में समझ लीजिएगा कि इस वीडियो को बनाने के लिए किसी ने मुझे कोई पैसा नहीं दिया है और ना ही मैं किसी स्पेसिफिक पार्टी को फेवर कर रहा हूं। इस पूरे वीडियो में जितनी भी जानकारी मैं देने की कोशिश करूंगा वो सारी की सारी वैदिक एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन पर आधारित रहेगी। ग्रहों और नक्षत्रों की चाल के हिसाब से ही मैं अपने मत आप सभी के सामने रखूंगा। मुझे कोई मतलब नहीं किसी भी पार्टी से या किसी भी स्पेसिफिक नेता से, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। एक और चीज, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई कमेंट लिखने की इच्छा जागृत हो तो प्लीज भाषा की मर्यादा का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आप चाहे किसी के भी लिए कमेंट लिखें, चाहे कांग्रेस के लिए, चाहे बीजेपी के लिए, चाहे किसी नेता के लिए, बट अपनी भाषा इतनी अच्छी रखें कि दूसरों को पढ़ते समय वो क-, कमेंट समझ में आए, राधा दिन वल्गर लगे। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं यहां पर सबसे पहले भारत की कुंडली को लेकर के। इस वीडियो में हम भारत की कुंडली को देखेंगे, कांग्रेस की कुंडली को देखेंगे, बीजेपी की कुंडली को देखेंगे, India अलायंस की कुंडली को देखेंगे, हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी की कुंडली को देखेंगे और साथ ही साथ हम देखेंगे राहुल गांधी जी की कुंडली को, और उसके बाद एक टोटल निष्कर्ष निकालने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से यहां पर इस बार के इलेक्शंस जाते हुए नजर आएंगे। तो आप सभी बने रहिएगा और एक-एक चीज को ध्यान से समझने की कोशिश जरूर करिएगा। सबसे पहले हमारे देश की कुंडली को थोड़ा सा समझ लें।
वृषभ लग्न की कुंडली बनती है, आप सभी को पता है, और हमारे देश की कुंडली में शनि बहुत इंपॉर्टेंट रोल आज की डेट में प्ले कर रहे हैं। इसी वजह से हमारे देश में राम मंदिर जैसी एक बहुत ही ज्यादा धार्मिक और बहुत ही ज्यादा कल्याणकारी घटना भी हमें देखने को मिली, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, एक बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव संकेत रहा और हम सभी एक तरह से राम राज्य में रमते हुए, मतलब कि मिलते हुए नजर आए। ऐसे में फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी के बाद हमारे देश में भी ग्रहों और नक्षत्रों ने अपना काम शुरू कर दिया और चाल बदलना शुरू कर दिया। फोर्टीन्थ फरवरी के बाद जैसे ही राहु का प्रभाव तेज हुआ, वैसे ही हमारे देश में हिंसात्मक घटनाएँ बढ़ते हुए नजर आई और उसके बाद से चुनावी माहौल भी जो है वो खराब होता हुआ नजर आया। एंड यही ये जो समय रहेगा ये फिफ्टींथ ऑफ मे तक बना रहेगा, मतलब कि फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी से लेकर के फिफ्टींथ ऑफ मे का जो समय है ये काफी ज्यादा हिंसात्मक समय यहां पर दर्शाता है। इस वजह से हमारे देश में इस बार जो Election होने वाले हैं ये Election काफी ज्यादा नेगेटिव इलेक्शंस काउंट होंगे अब तक की हिस्ट्री के, या ये कह सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा अस्थिर Election, बहुत ही ज्यादा अस्थायी Election, एक तरह से नॉन सिस्टमैटिक इलेक्शंस आप कह सकते हैं इन्हें, जहां पर इलेक्शंस के लिए कोई बहुत ज्यादा पॉजिटिव, अ, संकेत किसी भी तरह से मुझे नहीं दिखाई देते। मतलब कि इस Election के दौरान में कई सारी नेगेटिविटी देखने को मिलेगी, कई सारे घोटाले देखने को मिलेंगे, कुछ उपद्रव देखने को मिलेंगे, कुछ हिंसात्मक घटनाएँ देखने को मिलेंगी और काफी ज्यादा आप कह सकते हैं कि नकारात्मक माहौल इस बार के इलेक्शंस में जरूर देखने को मिलेगा। इस वजह से भारत की कुंडली से तो ये संकेत बहुत बहुत क्लियर दिखाई देते हैं कि इलेक्शंस का माहौल बहुत ज्यादा पॉजिटिव नहीं बन रहा और नेगेटिविटी कहीं ना कहीं ज्यादा उठते हुए नजर आ रही है। इसी नेगेटिविटी में यहां पर देखा जाए तो धार्मिक उन्माद ले लीजिए या राजनीतिक हिंसा ले लीजिए या फिर किसी तरह का कोई घोटाला ले लीजिए, ये सारी चीजें आप सभी को देखने को मिल जाएंगी। खासकर यहां पर देखा जाए तो eastern direction, north east direction और साउथ ईस्ट डायरेक्शन में ये समय ज्यादा खराब रहता हुआ नजर आएगा। साउथ डायरेक्शन और साउथ ईस्ट डायरेक्शन और east direction major role play यहां पर कर रहा है, इस तरह के योग बन रहे हैं। इसके बाद यहां पर देखा जाए भारत की कुंडली के साथ ही जब हम कांग्रेस की कुंडली को ऐड करते हैं, कांग्रेस से पहले हमें देखनी है India अलायंस की कुंडली, क्योंकि उसमें कई सारी पार्टी जो है वो मिल करके चुनाव को आगे ले जाने की कोशिश कर रही हैं। देखिए, India अलायंस की कुंडली का जो हम, अ, स्ट्रक्चर बनाते हैं, इस स्ट्रक्चर में हम एटीन्थ जुलाई 2023 की डेट लेते हैं, क्योंकि ये वो दिन था, ये वो समय था जब ये अनाउंस हुआ कि India अलायंस यहां पर एस्टेब्लिश हुआ है। शाम का समय था, I think, अ, चार बज के पंद्रह मिनट या बीस मिनट के आसपास का समय, और साउथ में इस पार्टी को एक तरह से कहा जाता है कि इसका बर्थ हुआ है। बेंगलुरु में इस पार्टी की अनाउंसमेंट हुई थी। जब हम इस कुंडली को देखते हैं, वृश्चिक लग्न की कुंडली यहाँ पर देखने को मिलती है और वृश्चिक लग्न की कुंडली में ही एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर देखने को मिलती है कि जैसे ही इस पार्टी का जो उद्गम है, इस पार्टी का जो शुरुआत है वो साउथ से है। इस वजह से कहीं ना कहीं साउथ और साउथ वेस्ट में इस पार्टी को थोड़ी सी सफलता मिलते हुए दिखाई देती है, थोड़ी सी पॉजिटिविटी इस पार्टी को उस डायरेक्शन में देखने को मिलेगी। इस तरह के योग यहाँ पर बन रहे हैं। इसमें खासकर मैं कहूंगा कि तमिलनाडु और आसपास का क्षेत्र आप ले सकते हैं। साउथ से एक सेंटर लेकर के साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट, खासकर साउथ वेस्ट यहां पर ज्यादा आता है, इस तरह के योग बनते हैं। और ऐसे में ही एक चीज और देखी जाए तो इस गठबंधन में भी काफी ज्यादा नेगेटिविटी बनी रहेगी, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलेंगे और इस गठबंधन के साथ ही परेशानियां भी चलती हुई नजर आएगी। बहुत ज्यादा मेहनत के बाद भी, बहुत ज्यादा प्रयासों के बाद भी इस गठबंधन का किसी भी तरह से सत्ता में आना तो पॉसिबल मुझे नहीं दिखाई देता। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं और विवाद और अशांति में इस गठबंधन का काफी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रहेगा, इस तरह के भी योग यहां पर बनते हैं। और इलेक्शन के बाद ये गठबंधन फिर से तितर बितर होता हुआ नजर आएगा, मतलब कि बिखरता हुआ नजर आएगा और गठबंधन की जो नींव रहेगी वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं रहेगी। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। अब इस गठबंधन के बाद अगर हम कांग्रेस की कुंडली को यहां पर देखें तो कांग्रेस की कुंडली में भी देखिए संघर्ष चल रहा है। कांग्रेस की कुंडली में काफी लंबे समय से संघर्ष चल रहा है, इस वजह से मेहनत के बाद भी अच्छे परिणाम देखने को नहीं मिल रहे। और ये संघर्ष अगर हम यहां पर देखें तो अक्टूबर 2022 से शुरू हो चुका है और 2025 तक अभी चलता रहेगा। इस तरह के योग यहां पर बने हुए हैं। इसी वजह से कांग्रेस की कुंडली में अगर देखा जाए तो बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी के संकेत बिल्कुल भी नहीं दिख रहे। मतलब कि आने वाला एक साल और अभी कांग्रेस के लिए संघर्षमय साल रहेगा। इसी वजह से यहां पर देखा जाए तो कांग्रेस को बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अपने आप को सत्ता में लाने के लिए, परंतु ये बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है कि सत्ता में जीत की संभावनाएं तो नहीं के बराबर है। इसीलिए कांग्रेस के लिए भी ये एक अस्त व्यस्त वाला चुनाव रहेगा, बहुत ज्यादा पॉजिटिव चुनाव रहता हुआ नजर नहीं आता। हाँ, एक छोटी सी पॉजिटिविटी जो देखने को मिलेगी कि कहीं ना कहीं पिछली बार जो इनके रिजल्ट्स रहे होंगे उसके बराबर और उससे थोड़े से ज्यादा रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल सकते हैं। इस तरह के योग बन रहे हैं। इसी वजह से कांग्रेस थोड़ी सी अपने आप को एक होप लेकर के जरूर चलेगी कि चलो कुछ तो राहत मिली, कुछ तो कहीं ना कहीं रास्ते अभी भी खुले हैं। इस तरह का जो माहौल है वो कांग्रेस के मन में बना रहेगा। इस तरह के योग यहां पर देखने को मिलते हैं।
वहीं पर बीजेपी की कुंडली को अगर देखा जाए तो देखिए बीजेपी की कुंडली भी बहुत ज़्यादा कोई अच्छी कुंडली नहीं चल रही। बीजेपी की कुंडली में भी संघर्ष का साल दिखाई देता है और बीजेपी की कुंडली में भी दिखाई देता है कि सत्ता में आने के लिए, सत्ता में अपने आप को बना करके रखने के लिए बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ेंगे। राहु का प्रभाव और शनि का प्रभाव बीजेपी के लिए संघर्ष को लेकर के आता है और संघर्ष के साथ साथ गठबंधन को लेकर के आता है। मतलब कि ये तो क्लियर है कि अब की बार 400 पार का जो नारा बीजेपी जी की तरफ से जो दिया जा रहा है या हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो दिया जा रहा है, उसके चांसेस में कई सारी रुकावटें यहां पर देखने को मिलेंगी, इस तरह के योग बन रहे हैं। और इसी वजह से मैं बिल्कुल कहूंगा कि ये समय जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं दिखाई देता, बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी वाला समय यहाँ पर दिखाई देता है। और साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो बीजेपी के लिए इस बार सत्ता में आना डेफिनेटली इतना आसान नहीं रहेगा जितना पिछली बार उनके लिए आसान था। और इसी वजह से सत्ता में आने के लिए कई सारी मेहनत बीजेपी को करनी पड़ेगी और कई गठबंधनों का साथ लेकर के आगे बढ़ना पड़ेगा। अकेले अकेले आगे बढ़ना मुझे मुश्किल दिखाई देता है। यहीं पर एक बहुत अच्छी चीज ये है कि देवगुरु बृहस्पति का जो योग यहां पर चल रहा है और साथ ही साथ इलेक्शंस के दौरान में देवगुरु बृहस्पति अगर स्ट्रांग पोजीशन में रहते हैं, जब वो डेट आएगी वो उस समय पता चलेगा, तो मैं यहां पर जरूर कह सकता हूं कि पार्टी की जीत की संभावनाएं काफी ज्यादा रहेंगी। परंतु यहीं पर अगर देखा जाए तो बीजेपी के लिए, अगर बीजेपी की कुंडली को बहुत ज्यादा ध्यान से देखा जाए तो आने वाला समय जो है वो कष्टकारी रहेगा। मतलब कि जीत के बाद भी, सत्ता में आने के बाद भी शांति तो नहीं है, अशांति का माहौल डेफिनेटली देखने को मिलेगा। पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं को नुकसान होता हुआ दिखाई देता है, चाहे वो सेहत से हो जाए चाहे वो पद से हो जाए, दोनों ही एंगल यहां पर बनते हैं। और बीजेपी के भी कुछ घोटाले बाहर निकलते हुए नजर आएंगे, इस तरह के योग बनते हैं। और इस वजह से आने वाला एक साल बीजेपी की सरकार के आने के बाद भी संघर्ष का साल यहां पर बना रहेगा, इस तरह के योग बनते हैं। अब हमने भारत की कुंडली को बहुत अच्छे से देख लिया, हमने कांग्रेस की कुंडली को देख लिया, हमने India अलायंस की कुंडली को देख लिया, हमने बीजेपी की कुंडली को देख लिया। अब हम देख लेते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी की कुंडली। मोदी जी की कुंडली को यहां पर देखा जाए तो इनकी भी कुंडली जो है वो वृश्चिक लग्न की कुंडली है और इनकी कुंडली के हिसाब से भी देखा जाए तो डेफिनेटली इनकी कुंडली के हिसाब से देखिए पिछले दो कार्यकाल में भी पूर्ण बहुमत की सरकार तो नहीं देखने को मिली, वैसे ही इस बार भी काफी ज्यादा स्ट्रांग चांसेस है कि पूर्ण बहुमत के चांसेस नहीं बनेंगे और बहुमत के चांसेस बहुत कम हैं और अगर बहुमत मिलता है तो बहुमत खराब होने के चांसेस भी क्लियरली दिखाई देते हैं। वैसे तो बहुमत नहीं मिलेगा, इसी तरह के योग यहां पर बन रहे हैं।
इसमें भी जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर ये चार महीने जो हैं वो इस सरकार के लिए कष्टकारी समय रहेगा। बहुत ज़्यादा स्ट्रांग डिसीजंस लेने पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि नई योजनाओं पर काम करना पड़ेगा। और अभी चुनाव के समय भी मुझे लगता है कि पीएम मोदी जी को महिलाओं का सपोर्ट लेना होगा, महिलाओं के लिए कुछ नई योजनाओं पर वो काम करेंगे, इस तरह की योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। और साथ ही साथ ये समय जो है वो संघर्ष के साथ साथ इनकी सेहत को लेकर के भी थोड़ा सा खराब समय दिखाई देता है। इस वजह से चुनावी माहौल के दौरान इन्हें अपनी सेहत का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा, इस तरह के योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। ऐसे में राहुल गांधी जी की अगर हम कुंडली देखें तो राहुल गांधी जी की कुंडली में भी बहुत क्लियर योग यहाँ पर बनते हैं कि कोई बहुत पॉजिटिविटी देखने को नहीं मिलेगी। मतलब कि सरकार इनके नाम से बन जाए ऐसा नहीं दिखाई देता, इनकी पार्टी को जीत मिल जाए इनके द्वारा ऐसा भी नहीं दिखाई देता। और इसी के साथ साथ यहां पर यह भी है कि ये जो समय चल रहा है इस समय में इन्हें कोई बड़ी सफलता तो हाथ लगते हुए नहीं दिखाई देती। इन्हें राहु की वजह से काफी ज्यादा परेशानियां देखने को मिलेंगी और राहु की वजह से जो परेशानियां हैं ये परेशानियां इन्हें परिवर्तन दिखाती है और इसी वजह से ये विपक्ष में काफी ज्यादा अपनी छवि को सुधारने की कोशिश करेंगे, अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश करेंगे, परंतु सफलता इनके हाथ नहीं लगते हुए नजर आती। एक चीज जो मैं देख रहा हूं, कांग्रेस की कुंडली को भी और राहुल गांधी जी की कुंडली को भी देखा जाए तो पिछले बार के कंपैरिजन में एक लेवल ऊपर या एक स्टेप ऊपर आने के चांसेस तो इनके जरूर बनते हैं। इस तरह के योग बहुत ज्यादा बनते हुए दिखाई देते हैं। वहीं पर अगर हम बीजेपी की कुंडली को देखें और मोदी जी की कुंडली को देखें तो उतना स्ट्रांग इफेक्ट जो लास्ट इलेक्शन में था वो इस बार के इलेक्शन में थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। तो दो चीजें तो यहां पर पूरी तरह से कंफर्म हो जाती है कि इस बार का जो इलेक्शंस हैं ये बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल इलेक्शंस में काउंट किया जाएगा। एक तरह से हिस्ट्री में जब भी इस इलेक्शन 2024 के इलेक्शन की बात करी जाएगी तो यही कहा जाएगा कि ये इलेक्शन काफी ज्यादा अनस्टेबल इलेक्शन रहा था। इसी के साथ साथ एक और चीज कही जाएगी कि इस बार के इलेक्शन में गठबंधन की सरकार को ही ज्यादा वैल्यू मिलेगी और गठबंधन के साथ ही हमारे देश में सत्ता आएगी, इस तरह के भी योग यहां पर बनते हैं और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन दिखाई देती है। इसी के साथ साथ ये भी क्लियर हो जाता है कि चुनावी माहौल में काफी ज्यादा नेगेटिविटी देखने को मिलेगी, बहुत ज्यादा डिसबैलेंस, बहुत ज्यादा हिंसात्मक घटनाएं चुनाव के दौरान में देखने को मिलेगी। इस तरह के योग बनेंगे जो कि काफी ज्यादा निंदनीय भी रहेंगी, बहुत ज्यादा मन को दुखाने वाली रहेगी। इस तरह के भी योग यहां पर दिखाई देते हैं।
और इसी के साथ साथ जीत की संभावनाएं अगर देखा जाए तो डेफिनेटली बीजेपी के जीत की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा दिखाई देती है और बीजेपी की जीत के साथ ही मोदी जी की शुरुआत वापस से देखने को मिलेगी, इस तरह के भी योग यहाँ पर बनते हैं। बट ये शुरुआत या ये जीत अच्छे संकेत लेकर के ना तो हमारे देश के लिए आ रही है और ना ही ये इस सरकार के लिए रहेगी, ऐसा मुझे दिखाई देता है। खासकर एक साल तक का जो समय है वो इस तरह की कैलकुलेशंस को दिखाता है। इसमें अभी हालांकि इलेक्शंस की डेट की कैलकुलेशन काउंट होगी, इसमें शपथ जब ली जाएगी उस समय की कैलकुलेशन काउंट होगी, तो काफी सारी चीजें हैं जो अभी कैलकुलेट करना बाकी है, जो विद द टाइम जब सारा डेटा हमें मिल जाएगा तब हम कैलकुलेट करेंगे। बट आज जो डेटा इनका अवेलेबल है और उस डेटा के अकॉर्डिंग इनका जो एक ईयर चार्ट की जो कैलकुलेशन आती है उसकी कैलकुलेशन को अगर ध्यान से समझा जाए तो इस तरह का स्ट्रक्चर हमारे देश में इस बार चुनाव का रहेगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को समझ में आ चुका होगा कि किस तरह से चुनाव यहां पर देखने को मिलेंगे, कौन सी पार्टी किस तरह से अपने आप को आगे बढ़ाते हुए नजर आएगी और किस तरह से जीत के रास्ते को बनाया जाएगा। सारी जानकारी उम्मीद करता हूं मैंने अच्छे से देने की कोशिश करी है। इसके अलावा कोई भी डाउट हो, कोई भी आपके थॉट्स हो, आपके विचार हो, आप बेशक कमेंट बॉक्स में अपने विचारों को अच्छी भाषा में रख सकते हैं। उम्मीद करूंगा कि जो जानकारी मैंने आप सभी को दी है यह आप सभी को पसंद आएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।